प्रिये दोस्तों, प्रभु ये इशु के नाम में नमस्कार, शास्त्री जानसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ. शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवन सहज भाशा में प्रवचन के लिए जग्त प्रसिद्ध हैं. उनका कोई भी प्रवचन आप से छूट न जाए उसके लिए इस पाठ़े माला को सबस्क्राइब कर लें. सबस्क्राइब करना बहुत ही आसान है. इस वीडियो के नीचे एक सबस्क्राइब बटन दिखता है. पहले उसे क्लिक कर दें. उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें. बस हूग गया काम. अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी प्रुभु का वचन खोल कर उसका पाठ करने से पहले आईए हम प्रार्थना करें हमारे आस्मानी पिता आपने आज हमको ये जो मौका दिया है इसके लिए हम आपके शुक्र गुजार हैं आज शाम को इस तरह से सत्संग के लिए एकत्रित होकर आपकी स्तुति और आरथना के लिए आपने हमको जो मौका दिया उसके लिए हम आपके शुक्र गुजार हैं धनिवाद देते हैं ये आपकी अगवाई है उसके लिए धनिवाद देते हैं अभी जब हम आपके वचन को खोल कर पवित्रात्मा के आवाज सुनने के इंतजार में बैठे हुए हैं तब हमारी बिंती है कि आज प्रभु हमारे दिलों को खोल कर अपना वचन हम को दें जिसस कि हम आत्मिक जीवन में आवश्यक उत्साह और आत्मिक भोजन पा सकें क्योंकि धनिवाद के साथ ये सारी बातें अपने मुक्ति दाता प्रभु येशु के नाम में हम बांगते हैं आमें प्रभु के वचन का ध्यान करना हम सब के जीवन में एक बड़ी धन्य बात है बाकि दुनिया की बातें जो हैं उसके लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है सुबह उठे और सुबह से शाम तक हम दुनिया का ही तो काम करते हैं लेकिन यह हर व्यक्ति के लिए जरूरी है कि हम अपने व्यस्ति जीवन में थोड़ा से समय निकाल कर प्रभु के वच्चन पर ध्यान करें जब मैं कहता हूँ थोड़ा समय निकाल कर तो आप उसकी व्याख्या यह न करें कि वो शास्त्री सर कह रहे थे कि प्रभु के लिए जुरास समय देना परियाप्त है नहीं मेरे कहने का मतलब यह है कि हम में से हर व्यक्ति को प्रभु का वच्चन सीखने के लिए प्रभु के वच्चन पर ध्यान करने के लिए हर दिन समय निकालना चाहिए और हर दिन प्रभु के वच्चन का ध्यान करना चाहिए इसके अलावा जिस तरह से हम इन दिनों कर रहे हैं इस तरह से बहुती क्रम बद तरीके से, सिस्टेमेटिक तरीके से प्रबो के वचन का अध्यायन भी करना है और इसी उद्देशी के साथ हमने रोमियो नामक पुस्तक का अध्यायन चालू किया था और पिछले हफ़ते अपन लोग नवे अध्याय तक आ गए थे आज हम रोमियो की पत्री दसवा अध्याय खोलेंगे और जैसा मैंने इसके पहले आपको याद दिलाया इस में से हर अध्याय का बहुत गहन अध्यायन नहीं कर रहे हैं बलकि इन अध्यायों में से फस्त रौंड में मतलब पहली बार जब हम अध्यान करते हैं तब हमको उसमें से जो मिलना है ऐसी बातों का हम अध्यान कर रहे हैं दसवे अध्याय में भी हम इस तरह की एक दो बातें देखते हैं जो मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ दसवे अध्याय के चवदे हुए पद में हम एक विशेश बात देखते हैं रोमियो की पत्री दस का चवदा जिस पर उन्हें ने विश्वास नहीं किया वे उसका नाम कैसे लें इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि यदि सच्चाई हम हम जान नहीं सके है कौन सी सच्चाई यह सच्चाई कि मुझे और आपको एक नया जीवन देने के लिए प्रभू ईश्व इस संसार में पधारे थे इस सच्चाई को यदि हम नहीं जानते तो सच्चाई पर हम विश्वास नहीं कर पाते क्योंकि जिस चीज को हम जानते हैं सर्फ उसी पर विश्वास कर सकते हैं इसलिए चवद्य अधिया में लिखा है जिस पर उन्हें ने विश्वास नहीं कि उसके नाम कैसे ले जिसके विश्वास में सुना नहीं उस पर विश्वास कैसे करें मैंने दूसरा वाकी पहले पढ़ा था एक विशेष प्रश्न जो हम मेंसे हर व्यक्ति को अपने आप से आज पूछना चाहिए आज इस सभा में जितने लोग बैठे हुए हैं इन मेंसे कई लोग ऐसे हैं हम मेंसे जिनोंने भी प्रभु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया है ऐसा हर व्यक्ति यह चाहता है कि दूसरे लोग भी इस संदेश को सुने क्यों वही तो प्रभु का वचन कहता है जिसके विशे में सुने नहीं उस पर विश्वास कैसे करें मान लीजे कि हमको भोजन की जरूरत है और कहीं पर भोजन बट रहा है और वहां ये लिखा हुआ है कि जिस जिस व्यक्ति को यहां पर जो दिया जा रहा है उसमें से जिस जिस वस्तू की जितनी जरूरत है उतना वो यहां से आकर ले ले मान के चलिए कल आपके गाउं में इस तरह का कोई बोर्ड लगा है एक दुकान के उपर इस गाउं में जिस व्यक्ति को जिस चीज की भी जरूरत है वो यहां आकर जितनी महत्रा में उसको चाहिए वो ले जाए तो इस तरह से सूचना मिलने पर आप अपने घर बैठे रहेंगे क्या नहीं भोजन तो हर व्यक्ति को चाहिए भोजन वस्तु हर व्यक्ति को चाहिए और यदि कोई व्यक्ति उदारता से भोजन वस्तु यदि आपको दे रहा है और जितनी भोजन वस्तु आपको चाहिए उतनी भोजन वस्तु दे रहा है, विवित प्रकार की चीजें दे रहा है तो कोई भी व्यक्ति घर नहीं बैठे रहेगा, बलकि जनता वहाँ पर तूट पड़ेगी इस बात को हम जानते हैं, लेकिन जब तक जो व्यक्ति बांट र दिखा है, कि जिसके विशे में सुनने उस पर विश्वास कैसे करे का मतलब है, कि जिस तरह से एक व्यक्ति सारे गाउंवोलों को उनकी जरूरत के अनुसार हर तरह की भोजन वस्तु बांटना चाहता है, सर्फ यह शर्त है कि भाया आओ और ले जाओ, उसी तरह से इस परिश के सामने यह प्रस्ताव रखा है, हे मेरे बेटे, हे मेरी बेटी, तुझे एक नए जीवन की जरूरत है, उस नए जीवन के लिए मैंने रास्ता खोल दिया है, अब सिर्फ एक काम करने की जरूरत है, हे मेरे बच्चे, हे मेरे बेटे या बेटी, तु यहां आजा औ और इस नए जीवन को प्राप्त कर ले। प्रभू का वचन कहता है कि यदि इस बात को लोगों ने सुना नहीं तो इसको कैसे प्राप्त करेंगे। तुझे बच्चे तुझे नए जीवन की जरुरत है, वो नए जीवन मैं तुझे एक गिफ्ट के रूप में उपहार के रूप में दे रहा हूँ, आ ले जा और दूसरों को भी सूचना दे। तो प्रभू का वचन कहता है कि जिसके बारे में उन्होंने सुनाई नहीं है, उस को कैसे जानेंगे? आप पूछेंगे शास्त्री सर, आपका कहने का मतलब क्या है? देखिए, मेरे कहने का मतलब वही है, जो प्रभू का वचन कह रहा है और वो यह है, कि आज इस सभा में जितनी लोग बैठे हैं, इन में से कई लोगों ने अपने गाउं से, अपने शहरों से हजारों किलोमीटर दूर यातरा करके, यहाँ जो नौकरी के लिए आएं हैं, नौकरी के साथ साथ इस सत्संग में आना शुरू किया, और इस सत्संग में आकर उन्होंने प्रभू इशु का ये संदेश सुना, कि मैं तुमको नया जीवन दूँगा, मुझ पर विश्व संदेश के द्वारा आपको इस नए जीवन की प्राप्ती हुई या ये नए जीवन प्राप्त हुआ, जब तक आपके परिवार के अन्य लोग, आपके नादे रिष्टेदार, आपके दोस्त, आपके संघी, आपके समाज के लोग, जब तक ये संदेश नहीं सुनेंगे, तब तक वे लोग इस नई जीवन को नहीं पा सकेंगे। इसका मतलब यह हुआ कि मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि मैंने और आपने अपने जीवन में प्रभु ईशु के द्वारा जो मुक्ति पाई है, जो नए जीवन पाया है, जो शाश्वत जीवन पाया है, जो कभी समाप्त ना होने वाला जीवन पाया है, उस नए जीवन के बारे में दूसरों को बताएं। देखिए, छोटी छोटी बाते हम एक दूसरे को बताते हैं, बताते हैं नहीं बताते हैं। यदि किसी जगए, खान पान की सामगरी, किसी जिन दुकानों से आप लेते हैं, उन दुकानों से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का, उससे भी उत्तम खान पान का सामान, उससे भी सस्ता मिल रहा हो। या उसी कीमत पर उससे उत्तम क्वालिटी मिल रही हो, तो आप अपने दोस्तों को, नाते रिष्टेदारों को बताएंगे या नहीं बताएंगे, जरूर बताएंगे, क्योंकि हम मैंसे हर वेक्ति ये चाहता है, कि जो उत्तम चीज हमको मिली है, वो हमारे नाते रिष्टे तुमको एक नया जीवन मिला, मुक्ति मिली, शाश्वत जीवन मिला, इस संदेश के बारे में, इस संदेश को यदि तुमारे माबाप, तुमारे भाई बहन, तुमारे बेटे-बेटी, तुमारी पत्नी, तुमारे पती, तुमारे गाम वाले यदि नहीं सुनेंगे, तु उन तो ये ईश्वर के सामने एक अपराद है तो रोमियों की पत्री दस्वा अध्या आए हमको बहुत सारी बातें बताता है जिसमें से एक महतुपूर्ण बात ये है कि प्रभू के द्वारा शाश्वत जीवन जो हर व्यक्ति को दिया जा रहा है यदि उसके बारे में दूसरों को ना बताया जाए तो उन लोगों को ये शाश्वत जीवन नहीं मिल सकता है और यदि उनको ये शाश्वत जीवन नहीं मिलता है तो गलती किसकी है उनकी है या मेरी आपकी है गलती मेरी आपकी है वही उन्होंने उस शाश्वत जीवन को इसलिए नहीं पाया कि उनको उसके बारे में जानकरी नहीं थी और उनको जानकरी क्यों नहीं हुई इसलिए कि जिनके पास ये ग्यान है उस ग्यान को वो लोग छुपाए हुए है एक बात बताईए मान लीजे रात को गाउं में कम से कम 20-25 लोगों को किसी जगह बहुत जरूरी जाना है और कच्चे संक्रे रास्ते पर लोग जा रहे हैं मान लीजे ऐसा रास्ता है जहां बिजली नहीं है और ये मान लीजे कि आपके पास एक शक्तिशाली टॉर्च है आपको क्या करना चाहिए ये आपकी जिम्मेदारी है कि टॉर्च की रोशनी इस तरह से आप डालें जिससे की बाकी लोग भी रास्ता देख सकें और ये दिमान लीजे कि आप जेब से एक रूमाल निकाल कर उस टॉर्च को ऐसा कवर कर लेते हैं कि बस रोशनी सिर्फ आप ही आपको दिखाई दे रही है आप ये जो कर रहे हैं ये सही है क्या नहीं ये तो बड़ा अपराद है और आपके साथ के लोग आपके बारे में क्या कहेंगे अरे ये आदमी तो बहुत बुद्धिमान है और सबकी मदद करता है और सबकी परेशानी के बारे में बहुत मदद करता है इसलिए लुका चुपा के वो टॉर्च की रोशनी सिर्फ इतनी सी डाल रहा है कि वो देख सके और बाकी सब अंदेरे में चले ऐसा बोलेंगे क्या? ने हम सामाइनी जीवन में इन बातों को जानते हैं, देखिए मैं भी एक गाउं में पैदा हुआ था, वहाँ बिजली नहीं थी लोग क्या करते थे? नेरियल की ये जो पत्य है ना, इसको योँ लंबा बांध लेते थे और इसको एक सिरे से जला लेते थे, वो उसकी भी एक कला है वो वही लोग जानते हैं, जो ये करते थे और वो योँ करते हुए एक आगे जाता था जिसे कि वो जलता जाए जलता जाए और पीछे के लोग उस रोशनी में आगे बढ़ते थे मुझे अभी भी याद है अपने बच्पन में मैं इस तरह से कई बार गाओं में प्रेयर मीटिंग के लिए जाता था और प्रार्थना सभा के बाद जब वापस आते थे तब भी इसी तरह से जलाते हुए एक आदमे आगे जाता था बाकी लोग उसकी रोशनी में जाते थे इवन MSI पास करने के बाद मैं केरल के कुछ गाओं में जब रात को जाता था तो उस समय टॉर्च हो गरे नहीं थे इसी तरह से और एक व्यक्ति जो आगे जाता था सब को दिखा के जाता था आजकल सब जगे रोशनी हो गई है इसलिए इन बातों की बहुत बड़ी जरूरत नहीं है लेकिन फुर भी आज भी हिंदुस्तान के कई गाओं में ऐसी स्थिति आती है जब सब जगा अंधेरा होता है उस समय जिसके पास रोशनी है उसकी जिमेदारी है कि दूसरे लोगों को ठोकर खाने से बचाए गड़े में गिरने से बचाए और साप और अनी जानवरों से उनका बचाव करें इसलिए सब को रोशनी दिखाता हुए जाए तो आज शाम को मैं आपसे एक प्रशन फिर से पूछना चाहता हूँ आपने प्रभू को मुक्तिदाता की रूप में ग्रहन किया आप इस बात को जानते हैं कि आप सदा सरवदा के लिए जो मृत्यू है जो आत्मिक मृत्यू है उससे बच गए है आप इस बात को भी जानते हैं कि सदा सरवदा के लिए जो आत्मिक मृत्यू है उससे बचने के लिए आपने कुछ नहीं किया बलकि सब कुछ प्रभू ने किया प्रभू ने सूली पर बलिदान दिया प्रभू ने सूली पर रास्ता खुला और इस तरह से रास्ता खुल कर वो रास्ता आपके सामने रखा प्रभू ने कहा हे सब ठके हुए और बोज से दबहे हुए लोगों मेरे पास आओ मैं तुमको विश्राम दूँगा ये प्रभू इश्यू की भाणी है जो प्रभू ने बोली थी जब वो पृत्वी पर थे तो जब प्रभू कह रहे हैं सब थके हुए बोज से दबहे हुए यह सुना इसे लिए प्रभू का वचन कहता है जिसके विश्य में सुना नहीं उस पर कैसे विश्वास करें. यदि उन लोगों नहीं सुना तो वो लोग प्रभू के पास नहीं आ पाएंगे. उसकी जिम्मेदारी आपकी है कि हमने यह शुफ संदेश उनको नहीं सुनाया पिछले नो अध्यायों में हम प्रभु ईशु के द्वारा हमको जो नया जीवन मिलता है जो मुक्ती मिलती है उसका अध्येन के आज दस्वा अध्याय हमसे ये प्रश्ण पूछता है कि मेरे बेटे मेरी बेटी तुमने ये जो पाया है इसके बारे में तुमने लोगों को बताया क्या हम सब छुटियों में घर जाएंगे हैं न छुटियों में घर जाकर घर बार में जाकर लोगों से मिलना एक बहुत बड़ी खुशी की बात है तो जब आप इस बार घर जाएंगे तो इस बात को याद रखें ये संदेश सब को सुनाना है उसके लिए आवशक पुस्तक यहां से ले ले आवशक पर्चे यहां से ले ले आवशक CD या DVD यहां से ले ले आवशक memory chip ले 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 जाकर लोगों को दीजिए उनको ये संदेश सुनने दीजिए जिससे कि वे प्रभु ईशु के द्वारा जो मुक्ति है उस मुक्ति के बारे में जान सके एक और उसके बाद आगे एक बात प्रभु के वचन में लिखा हुआ है जो हमको सुनना चाहिए वो यह है कि प्रचारक बिना कैसे सुने मतलब जब तक कोई व्यक्ति जाकर घोशना नहीं करेगा तब तक उन लगों को इसके बारे में क्या ख़बर मिलेगी तो आज शाम को जो मुखे बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ वो यह है कि हमने प्रभु इश्यू के द्वारा जो नया जीवन नई शांती और मुक्ति पाई है उसके बारे में दूसरों को बताना हमारी जिमेदारी आप कहेंगे शास्त्री सर यह जो नया जीवन है यह जो मुक्ति है इसके बारे में एक बार और आप याद दिला सकेंगे कि क्यों नहीं यह याद दिलने के लिए तो मैं यहाँ खड़ा हूँ यहाँ नौवे पद में हम देखते हैं वो संदेश यदि तू अपने मूँ से ईश्यू को प्रभु जानकर अंगिकार करे और अ संदेश जो मैंने और आपने सुना जिसके द्वारा मैंने और आपने नया जीवन पाया जो मुझे और आपको दूसरों के सामने ले जाकर प्रस्तूत करना है यह बहुत संश्यप में बताया गया है इसको मैं थोड़ा सा विस्तार से दिया आपको बोलू तो चार या के साथ सदा सरवदा संगती में रहने के लिए मनिश की सृष्टी की थी नमबर दो लेकिन अपने पाप के कारण अपने उलंगन के कारण मनिश ने ईश्वर से अपना जो संबंध है उसको तोड़ दिया जिस व्यक्ति ने भी ईश्वर से संबंध तोड़ दिया है वो सदा सरवदा के लिए नरक में जाएगा इस संसार में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसका संबंद टूटा हुआ नहीं है प्रभू के वच्छन में लिखा हुआ है सब ने पाप किया है इसी पुस्तक के तीसरे अध्याई के तेईसमे पद में लिखा है सब ने पाप किया है और प्रभू के साथ उसका जो संबंद है उस संबंद से टूटा हुआ है चौथी बात प्रभू इस संसार में इसलिए पधारे जिससे कि वो टूटा हुआ संबंद हमको वापस मिल सके पांचवे बात उस तूटे हुए संबंद को जोडने के लिए पापियों को नया जीवन और मुक्ति देने के लिए प्रभू ने सूली पर अपना जीवन दिया चटी बात जो अभी हमने पड़ा इस संदेश को सुनकर यदि कोई व्यक्ति प्रभू से कहता है प्रभू एक ती स्तिरह से प्रभू के सामने बोलता है कि ए प्रभू मैं आपको अंगीकार करता हूं मैं आपको मुक्ति दाता के रूप में स्वीकार करता हूं उस चट एक सेकेंड के हजारवे भाग भी देर किये बिना उसी चटट प्रभू आपको पाप से छुटकारा और यह नया जीवन और यह मुक्ती प्रदान करेंगे ये है रोमियों की पत्री दस्वे अध्याय का संदेश आप कहेंगे कि शास्तरी सराप ये कैसे कह सकते हैं कि इस अध्याय का मुख्य संदेश ये है देखिए, दस्वे अध्याय का पहला पत क्या कहता है हे मेरे भाईयों, मेरे मन की अभिलाशा और उनके लिए, मतलब वो अपने लोगों के बारे में कह रहा है उनके लिए प्रभू से मेरी प्रार्थना है कि वे उद्धार पाएं, वे मुक्ति पाएं प्रभु के महान दास पॉलुस नाम के व्यक्ति ने इस पत्री की रचना की थी पॉलुस एक विशेश कौम से आया था उस कौम के बारे में कहता है मेरे प्रिये भाईयों बहनों मैं जिस कौम से आया हूँ उसके लोगों के बारे में मेरे मन की अभिलाशा और मेरी प्रार्थना है कि वे लोग उद्धार पाएं या मुक्ती पाएं यहां मैं एक प्रश्न आप से पूछना चाहता हूँ आप मेंसे कई लोगों ने इस नई जीवन को पाया इस नई जीवन की खुशी के साथ आप जी रहे हैं लेकिन क्या आपने कभी अपने भाईयों बेहनों परिवार जनों दोस्त मित्रा दिगणों और आपके गाउं के लोगों के लिए क्या आपने कभी प्रार्थना की कि हे प्रभु ये संदेश सुनने के लिए प्रभु ईशु के द्वारा मुक्ती पाने के लिए आपने मेरी मदद की लेकिन हे मेरे प्रभु मेरे परिवार के कितने ही लोग है जिनने इस संदेश को आज तक नहीं सुना है मेरे दोस्तों आते रिष्टेदारों में से कई लोग नहीं संदेश को नहीं सुना और प्रभु मेरे गाउं में जो हजारों लोग है उन्होंने इस संदेश को नहीं से नहीं इसलिए प्रभु मेरी याचना है कि ये संदेश बे लोग सुन सके यहां लिखा हुआ है कि मैं उनके लिए प्रार्थना करता हूँ जिस प्रभु के दास ने प्रभु के द्वारा य प्रार्थना कर रहे हैं, उसी तरह से ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि हम, मैं आप अपने लोगों के लिए प्रार्थना करें, आप कहेंगे कि शास्त्री सर्फ प्रार्थना से क्या होगा, जब आप प्रभु से प्रार्थना करेंगे, तभी तो प्रभु आपको रास् दिखाएंगे, सी, दूसरों को, मतलब अपने परिवार वालों को, अपने दोस्तों को, अपने गाउं वालों को, प्रभु का ये संदेश देना, ये हर व्यक्ति एक तरीके से नहीं करता है, अलग अलग व्यक्ति अलग अलग तरीके से करता है, तो ये कैसे करना है, ये कौन आपको बताएगा कौन मुझे बताएगा प्रभू बताएगे लेकिन यदि आप प्रभू के सामने बैठ कर प्रभू से बिंति और याचना नहीं करेंगे तो प्रभू आपको कैसे बताएगे यह है इस यह जो श्लो कभी हमने पढ़ा था इसका मतलब कि मेरी याचना है आर्थना यही होनी चाहिए कि है प्रभू मेरे लोग इस नए जीवन को पाएं मैं जब पांच साल का था तब मैंने प्रभू इशु को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन किया मेरे पिताजी ने यह संदेश मुझे दिया था उसके बाद पिताजी का पहला उपदेश ये था कि बेटा तुम जाकर यह तुमने जीवन में जो खुशी पाई है यह अपने दोस्तों को बताना मेरे साथियों को बड़े उत्सा के साथ मैं सुनाने लगा उनको कौन सुनाएगा मेरे फादर स्कूल आके पहली क्लास में तो बैट नहीं सकते पहली क्लास में जो व्यक्ति है जिसने इस नहीं जीवन को पाया यह उसकी जिम्मेदारी है कि पहली क्लास के बच्चों को सुनाएगा जब मैं कॉलेज में था तब मैं अपने साथियों के यह संदेश सुनाया करता था पीताई जी घर से कॉलेज में आके तो संदेश सुना नहीं सकते थे, आप ही जाते थे उनका क्लास में घुसने कौन देता उसके बाद जब मैंने MSE की तो वहाँ पर भी ये संदेश सुनाया यदि मेरे फादर जिन्हों ने ये संदेश मुझे सुनाया वे आकर वहाँ सुनायने देते तो वहाँ अंदर तो कोई उसने ही नहीं देता वहाँ तो या तो वहाँ के जो टीचर्स हैं या जो विद्यारती हैं वही अंदर आ सकते हैं प्रवेश कर सकते हैं उसी तरह से मैं आप से एक बात पूछना चाहता हूँ आपके गाउं में जाकर ये संदेश कौन सुनाएगा मैं तो आ नहीं सकता अब मेरी ये उमर हो गई है कि एक सीमा से ज़्यादा चल फिर नहीं सकता और यदि मुझे जाकर ये संदेश सुनेने का मौका मिलेगा तो मैं आपके गाउं में थोड़ी आओंगा मैं तो उस गाउं में जाऊंगे जहां मैं बड़ा हुआ था चंबल के गाउं में जाऊंगा जहां की भाषा मेरी भाषा है जहां की लोग मेरे अपने लोग है जहां का भोजन और वस्त्र मेरा अपना है आपके गाउं में जहना आपकी जिम्मेदारी है एक व्यक्ति सब जगे नहीं जा सकता है तो जैसा मैंने कहा आप कहें शास्त्री सर चलिए हमारे गाउं में सुना आते हैं भाईया आपके गाउं में आप सुनाएंगे जैसा मैंने कहा यह हर व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि अपने परिवार, अपने नातरिष्टदा, अपने गाउं में जाकर सुनाएं, इस करना आज मैं एक बात फुर से याद दे लाना चाहता हूं, इस सभा में जितने लोगों ने भी प्रभु ईशु के द्वारा ये नया जीवन पाया है, याद रखें, आपने पा लिया, इस के बाद उसके बारे में लुका चुपा के चलना नहीं है, या आपकी जिम्मेदारी है कि आपके गाउं में जाकर उस गाउं के बच्चे बच्चे को ये संदेश दे, बेटा, बेटी, तुमको एक नए जीवन की जुरूरत है, प्रभु ईशु, ये नया जीवन तुमको द आती है, एक बात तो बताईए, मान लीजे कल को आप ऐसे ही शाम को बैठे गफशप कर रहे हैं और कोई आदमी आके कहता है कि भाईए एक लोटरी का टिकेट खरीदो, आप कहें कि भाई लोटरी तो जुआ है और इसलिए मैं तो नहीं खरीदता और वो आपके सामने गर के कहें कि भाईए आपने शायद नोट नहीं किया, मैं लंगड़ा हूँ या लूला हूँ या आख से अल्मोस्ट अंधा हूँ और इसका रेंड मेरी रोजी रोटी के लिए और कोई रास्ता नहीं है और इसलिए आप मुझसे एक टिकेट खरीद ले तो बड़ा उपकार होग मान लिजे आप आपको लगता है कि चलो उसकी कुछ मदद हो जाए आप दसका नोट उसकी तरफ बढ़ाते भईया ये पैसा ले जाओ टिकेट नहीं चाहिए तो वो ये दिक है कि नहीं सर मैं तो भीक नहीं लेता आप बाकाइदा मैं तो नोकरी करके जीऊंगा और बाकाइदा मुझसे एक टिकेट ले लीजे तो मान लीजे आप 10 का एक टिकेट ले लेते हैं या 20 का एक टिकेट ले लेते हैं और उसको इदर उदर कहीं डाल देते हैं क्योंकि आपकी लोटरी खरीटने की आदत नहीं है चार दिन के बाद उस लोटरी के टिकेट को टेबल आप क्या करेंगे आप क्या आप ये कहेंगे कि तुम ले जाओ मुझे नहीं चाहिए अरे इवन जो बुद्धिहीन है वो कहेगा कि अच्छा है टिकेट दिखाना मैं भी देखूँ और जब आप देख लेते हैं कि आपकी लौटरी निकल आई है तो टिकेट आप उसको दे देंगे आप अपनी जेब में डालेंगे पैसा आपका है टिकेट आपका है आप अपनी जेब में डालेंगे अच्छे जेब में डालके चुप चाप मुझे उपर टेप चुपका के सब जगे घूमेंगे क्या नहीं यदि 20 करोड़ की लौटरी निकली है और वो भी जाने अन जाने में तो आप कम से कम 10 लोगों को पार्टी हो जाए तो मेरा सवाल यह है कि संसार की चीजें यदि हमको इवन जिस चीज को हम लेना नहीं चाहते हैं वो यदि आकस्मिक रूप से हमको मिल जाए तो हम कम से कम 50 लोगों को उसके बारे में बताते हैं आपको वो दिन याद है कि जब आपका रिजल्ट आया था स्कूल का दसवी का ग्यारवी का बारवी का पास हो गए आपने ये बात छुपा कर रखी थी क्या अपने माबाप से आपने बोला था कि किसी को बताने नहीं कि मैं पास हो गया अरे जब कोई एक्जाम में पास हो जाता है तो सारी दुनिया को बताता है मैंने भी पास किया है मैंने भी पांचवी पास किया है दसवी पास किया है उस समय सिर्फ जार्वी होती थी जार्वी पास किया है और जब जब रिजल्ट निकलता था तो बाकाइदा दरवाजे पे जाके खड़ा हो जाता था जिससे लोग पूछें कि अरे तेरा तो रिजल्ट आया होगा दुफ पास हो गया क्या दरवजे पीसले खड़ा रहता था कि लोग पूछें तो मैं बताओं हाँ हाँ पास हो गया फस्कलास आया है कौन इसी बातों को हमको खुशी मिलती है तो उसको हम छुपा कर नहीं रखते तो शाश्वत जीवन जब हमको मिला है उसको छुपा कर नहीं रखना है वो दूसरों को ये बात हमें बतानी चाहिए तो आज हमने प्रभु के वचन से तीन बातें देखी वो तीन बातें मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहता हूँ मैंने जिस क्रम में देखा अब उस क्रम में नहीं जिस क्रम में हमें समझना चाहिए उस क्रम में मैं आपको समझाना चाहता हूँ पहली बात हमें से हर व्यक्तिने प्रभु इशू के द्वारा एक नया जीवन एक नई आशा मुक्ति पाया है नंबर दो उस मुक्ति के बारे में मेरी और आपकी अभिलाशा होनी चाहिए कि सारे लोग उसको जाने सारी दुनिया के लोग जाने लेकिन सारी दुनिया के लोगों को सुनाना मेरे आपके वश्च की बात है और इसलिए मेरे और आपके वश की बात क्या है? अपने परिवार वलों को, अपने दोस्तों को, अपने रिष्टेदारों को और अपने गाउं वालों को सुनाए. यदि इतना हम ने कर दिया, तो प्रभू ने हमारे जो जिम्मेदारी रखी है, वो हमने पूरी कर दी हाँ यदि प्रभू हमको सामर्द देते हैं तो इस से जादा लोगों को सुना सकते हैं अच्छी बात है लेकिन कम से कम इतने लोगों को इसके बारे बताना हमारी जिम्मेदारी है तीसरी बात मेरे और आपके मन की अभिलाशा और मेरे और आपके मन की प्रार्थना हर दिन ये होनी चाहिए कि प्रभू इस संसार में एक लच्छी के साथ आपने मुझे रखा है और वो लच्छी ये है कि मुझे जो नए जीवन मिला है वो नए जीवन मैं अपने लोगों को सुनाओ मुझे आपने जी समाज में रखा है उस समाज में और कोई आकर ये संदेश नहीं सुना सकता क्यों? इसलिए कि दूसरे लोग वहाँ पहुंच नहीं सकते और कोई दूसरा आ जाएगा तो लोग कहेंगे ये कौन है, क्या सुना रहा है क्या बोल रहा है जरूरत इस बात की है कि जो उस गाउं में पैदा हुआ है जिसको उस गाउं के लोग जानते हैं जिसको उस परिवार के लोग जानते हैं जिसको उसके दोस्त लोग जानते हैं वो व्यक्ति जाकर ये संदेश उनको सुनाए इसलिए तीसरी बात यह है कि मेरे और आप के मन की प्रती दिन अब लाशाय यह हुनी चाहिए कि मुझे और आपको जो नए जीवन मिला है ये नए जीवन मेरे और आपके नाते रिष्टेदार और पडिवार के लोग जान सके इन तीनों बातों के साथ मैं आपको आज छोड़ना चाहता हूँ फिर से याद रखें हमको प्रबु के द्वारा गिफ्ट के रूप में वरदान के रूप में नए जीवन मिला है इस नए जीवन के बारे में मेरे और आपके लोगों को जानना चाहिए तीसरी बात वे लोग इस बात को जाने उसके लिए हम प्रार्थना करें और जब प्रबु हमको मौका देते हैं तब जाकर ये संदेश उनको दे इन बातों को जानने के लिए प्रबु हमारी मदद करें यदि आज इस सभा में ऐसा कोई भाई या बहन है जिन्होंने प्रबु ईशु के द्वारा इस नई जीवन को नहीं पाया है तो उनसे मेरा अनुरोध है कि इस सभा के बाद मुझसे या कोई व्यक्ति जो आपको इस संदेश के डीटिल्स बता सकता है उस व्यक्ति से संपर्ख करें जिससे कि इस संदेश के डीटिल्स आपको बताये जा सकें आज से बहुत साल पहले मेरे पिता जी ने ये संदेश मुझे दिया था तब मैंने प्रभु के द्वारा इस नई जीवन को पाया था तब से आज तक मेरी इच्छा रही है कि जो भी मुझे संपर्ख में आए उसको मैं ये संदेश दे सकूँ तो इस सभा के बाद मैं यहां उपलब दूँगा और भी कई लोग उपलब दूँगे उन में से किसी भी व्यक्ति को पुला कर उन से आप पूछ लीजे वो ये संदेश आपको देंगे प्रिय दोस्तों मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जानसंसी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवम सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पार्ठ्यमला को सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है पहले उसे क्लिक कर दें उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें बस, हो गया काम, अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोथसाहन देता है, जै मसीह की